बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel N S twenty four India में। फ्रेंड्स, आज हम आपको कराएंगे current affair, जो कि सभी परीक्षाओं में पूछी जाती है। और फ्रेंड्स, अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, उसके बराबर में जो बेल आइकन है उसको भी दबा दें, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, फागू चौहान किस राज्य के नए राज्यपाल बने हैं? बताइए, फागू चौहान किस राज्य के नए राज्यपाल बने हैं? तो ये बने हैं बिहार के। बिहार के राज्यपाल बने हैं फागू चौहान हाल ही में। और आपको एक चीज़ और ध्यान रखना है, जो बिहार के पहले राज्यपाल कौन थे? वो थे लाल लालाजी टंडन, लालजी टंडन। ठीक है, इस इसके बिहार के बारे में कुछ जानकारी है, आप ये देख लिए। बिहार का जो गठन हुआ था वो बाईस मार्च दो हज़ार उन्नीस में हुआ था, मगर इसको राज्य का दर्जा जो मिला था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को मिला था। और क्षेत्रफल के हिसाब से तेरहवां है और जनसंख्या के हिसाब से तीसरा है। ठीक है, और साक्षरता दर जो है यहाँ पे इकसठ पॉइंट अस्सी है और लिंगानुपात जो है इसमें उन्नीस नौ नौ सौ अट्ठारह है। और इसकी कैपिटल जो है पटना है और सी एम जो है नीतीश कुमार है, गवर्नर जो है फागू चौहान है। और लोक लोकसभा जो है चालीस है, राज्यसभा सीट जो है सोलह है, विधानसभा सीट जो है दो सौ तैंतालीस है, विधान परिषद जो है पैंतालीस पिछहत्तर है और जिला जिले जो है इसमें कितने अड़तीस है। और मुख्य न्यायाधीश है अम अमरेश्वर प्रताप शाही और राजकीय पशु बैल, राजकीय पक्षी गुरैया है, राजकीय वृक्ष जो है पीपल है और राजकीय फल जो है आम है, राजकीय फूल जो है गेंदा है और लोक नृत्य है जटनी जटनी टिन झिझिया तथा पावरिया। और नेशनल पार्क जो है वाल्मीकि नेशनल पार्क। अगला क्वेश्चन है, आनंदीबेन पटेल किस राज्य की नई राज्यपाल बनी है? आनंदीबेन पटेल किस राज्य की नई राज्यपाल बनी है? तो ये बनी है आपकी उत्तर प्रदेश की। ठीक है, किसकी? उत्तर प्रदेश की राज्यपाल बनी है। और इसके बारे में आप जान लेते हैं, उत्तर प्रदेश के बारे में आपको बता देता हूँ। उत्तर प्रदेश जो है चौबीस चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को इसका गठन हुआ था और इसका क्षेत्रफल में चौथा स्थान है और जनसंख्या के रैंकिंग में फर्स्ट स्थान है। और साक्षरता जो है यहाँ पे जो है कितनी है, seven sixty point sixty seven point sixty eight और लिंगानुपात जो है नौ सौ बारह है। और इसकी कैपिटल जो है लखनऊ है और सी एम जो है योगी आदित्यनाथ है और इसकी गवर्नर जो है राम नाईक और लोकसभा अस्सी है, राज्यसभा इकतीस है, विधानसभा तीन चार सौ तीन प्लस एक और विधान विधान परिषद जो है सौ है।
जिले जो है इसमें पिछहत्तर है। मुख्य न्यायाधीश गोविंद माथुर और राजकीय पशु बारहसिंगा, राजकीय पक्षी सारस, राजकीय पेड़ अशोक, राजकीय फूल पलास और राजकीय आम, राजकीय फल आम और राजकीय मिठाई जलेबी और national park Dudhwa national park, Chandraprabha और हस्तिनापुर तथा रानीपुर डैम, रिहंद डैम, गोविंद बल्लभ भाई पंत सागर और मा, माटा टीला डैम, बेतवा नदी। इस क्वेश्चन से हमें इतनी जानकारी मिलती है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने ग्रामीण स्तर के उद्यमियों और ग्राहकों के लिए अपनी तरह का पहला money back credit card launch किया है? इसका आंसर है H D F C bank. तो H D F C bank के बारे में हम थोड़ा जानकर जान लेते हैं। H D F C bank जो की स्थापना जो है उन्नीस सौ चौरानवे में हुई। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई। गैर कार्यकारी चेयरपर्सन मतलब सी ई ओ जो है इसके श्यामाला गोपीनाथ हैं और एम डी जो है आदित्य पुरी हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, हाल ही में भारतीय नौसेना ने तीन सौ पैंतालीस करोड़ रुपए की लागत से किस देश के साथ एम आर सैम मिसाइल प्रणाली के प्रणाली के लिए समझौता किया है? इसका सही आंसर है आपका इजराइल। इजराइल जो M S R M R M S M है, इसकी फुल फॉर्म है medium range surface to air missile. ठीक है, इजराइल सॉरी इजराइल की जो कैपिटल है वह है जेरूसलम और यहाँ के प्रेसिडेंट है रियो बेन रिवलिन और पी एम जो है बेंजामिन नेतन्याहू और सांसद जो है नेसेट और मुद्रा जो है न्यू न्यू शेकेल। अगला क्वेश्चन है हमारा, केंद्रीय पर्यावरण मंत्री ने मंत्रालय ने ब्लू फ्लैग प्रमाणन हेतु भारत के लिए के कितने समुद्र तट का चयन किया है, बताइए। इसका सही आंसर है बारह। इसको थोड़ा जान लेते हैं इसके बारे में। बारहवां समुद्र तट है शिवराजपुर गुजरात, भागवे महाराष्ट्र और कप्पड़ है केरल, घो घोगला है दक्षिण दक्षिण उत्तरी और मिरामार गोवा, कासरकोड पदुबिहाद्री कर्नाटक, ईडन पुडुचेरी, महाबलीपुरम तमिलनाडु, ऋषिकोंडा आंध्र प्रदेश, गोल्डन उड़ीसा तथा राधानगर अंडमान व निकोबार द्वीप समूह। चलिए अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस बैंक ने स्टेबलीज नामक एक नया प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? तो ये किया है आई सी आई सी आई बैंक ने। इसके बारे में जान लेते हैं आई सी आई सी आई के बैंक के बारे में। इसकी जो स्थापना हुई उन्नीस सौ चौरानवे हुई। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई और इसके जो चेयरमैन है वो है गिरीश चंद्र चतुर्वेदी और सी एम सी सी ओ और एम डी है संदीप बख्शी। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मुद्रा कोष के अनुसार भारत का चालू खाता कोष घटा घाटा में कितना रहा? Current account balance डेफिसिट बताइए। तो यह अड़सठ अरब अरब डॉलर। कितना? अड़सठ अरब अरब डॉलर। तो इसके बारे में जान लेते हैं अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के बारे में। तो इसकी जो स्थापना हुई वो हुई थी जुलाई उन्नीस सौ चौवालीस में। प्रभाव में आया जो था ये कि कब आया था? दिसंबर उन्नीस सौ पैंतालीस को। इसका हेडक्वार्टर वाशिंगटन डी सी में। अंतरिम प्रबंधक निर्देशक जो है डेविड लिप्टन और चीफ इकोनॉमिस्ट जो है गीता गोपीनाथ और देश जो है इसमें एक सौ नवासी। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से किस कंपनी ने दो हज़ार अठारह दो हज़ार उन्नीस के लिए नाबार्ड पुरस्कार जीता? बताइए इसका आंसर। तो इसका आंसर है Repco micro finance, Repco micro finance. तो नाबार्ड के बारे में हम जान जान लेते हैं। National Bank of Agriculture and Rural Development इसकी फुल फॉर्म होती है नाबार्ड की। और ये जो इसकी स्थापना जो हुई थी उन्नीस सौ बयासी में, इसका हेडक्वार्टर था मुंबई में। उसके चेयरमैन है हर्ष कुमार भनवाला भानवाला। और इसके अगला क्वेश्चन है आपका, भारत में भारत और चीन के बीच आठवीं हैंड इन हैंड संयुक्त सैन्य अभ्यास कहाँ आयोजित किया गया? बताइए। तो इसका सही आंसर है उमरोई, उमरोई में किया गया। अब हम चीन के बारे में जान लेते हैं। चीन की राज कैपिटल है बीजिंग और यहाँ के प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग और पी एम है यहाँ के ली केंगकियांग ली शेंगकियांग। और यहाँ के सांस यहाँ के सांसद हैं संसद है नेशनल पीपल्स कांग्रेस और मुद्रा है यहाँ की रेनमिनबी। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में भारत का पहला गार्बेज कैफे कचरा शुरू किया गया? तो गार्बेज कैफे कचरा जो शुरू किया गया है वो कहाँ किया गया आपका? छत्तीसगढ़ में। इसका मतलब क्या है गार्बेज कैफे का? गार्बेज कैफे का मतलब है कि अगर एक किलो आप कचरा इकट्ठा करके लाएंगे तो आपको एक टाइम का खाना मिलेगा, और अगर आप पाँच सौ ग्राम कचरा इकट्ठा करके लाएंगे और जमा करेंगे गार्बेज कैफे में तो आपको ब्रेकफास्ट मिलेगा एक टाइम का। तो छत्तीसगढ़ के बारे में हम जान लेते हैं थोड़ा। छत्तीसगढ़ की स्थापना जो हुई थी वो एक नवंबर दो हज़ार में हुई थी। इसकी जो क्षेत्रफल के हिसाब से रैंक है वो दसवीं है, जनसंख्या के रैंक के हिसाब से सत्रहवीं है, और साक्षरता दर जो है यहाँ पे सत्तर पॉइंट अट्ठाईस है और लिंगानुपात जो है नौ सौ इक्यानवे है। और इसकी कैपिटल रायपुर है और सी एम जो है भूपेश बघेल है और गवर्नर जो है अनुसुईया उइके। और लेख लोकपाल है, लोकसभा सीट जो है यहाँ पे ग्यारह है, राज्यसभा जो है पाँच है, विधानसभा नब्बे है और जिला सत्ताईस है। मुख्य न्यायाधीश पी आर रामचंद्र मेमन है। राजकीय पशु जंगली भैंसा और राजकीय पक्षी पहाड़ी में मेम मेमना।
पहाड़ी मैना। राजकीय वृक्ष जो है साल है और लोक नृत्य जो है यहाँ का साइला, सुआ, नाचा तथा पांथी। नेशनल पार्क है यहाँ पर इरावती नेशनल पार्क, कंगोर घाटी नेशनल पार्क तथा गुरी घास दास नेशनल पार्क। और बांध जो है यहाँ के वह है ग्रे गैल बांध महानदी पर। अगला क्वेश्चन है आपका, Football tournament inter constable cup दो हज़ार उन्नीस का खिताब किसने जीता? इसका आंसर आप बताएं। तो इसका सही आंसर है उत्तर कोरिया ने। तो उत्तर कोरिया और उत्तर कोरिया ने जीता। आप इसके बारे में बताता हूँ, उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया को जो डिवाइड करने वाली लाइन है उसको क्या कहते हैं? थर्टी एट पैरेलल कहते हैं उसको। क्या कहते हैं? Thirty eight parallel. इसी तरीके से भारत को और चीन को जो डिवाइड करने वाली रेखा उसे कहते हैं मोक मैक मोहन रेखा। और जो भारत और पाकिस्तान को जो अलग करने वाली रेखा उसको कहते हैं रेड क्लिफ रेखा। और एक ठीक है, तो न, नॉर्थ कोरिया के बारे में हम जान लेते हैं। इसकी कैपिटल जो है प्योंग है। प्रमुख जो है यहाँ के चिम किम जोंग उन और सांसद है सुप्रीम सुप्रीम पीपल्स असेंबली। और मुद्रा जो है यहाँ की बोन है, बोन एन के बोन। चलिए अगला क्वेश्चन, विश्व के विश्व के किस प्रसिद्ध बिल्डिंग की डिजाइनर सीजर पेली का हाल ही में बयानवे वर्ष की उम्र की आयु में निधन हो गया? बताइए। बिल्डिंग डिजाइनर जो है रिजर पेली का निधन हो गया है बयानवे साल की उम्र में, बताएं। तो यह पेट्रोनस ट्विस टावर्स मलेशिया की, ठीक है। ये जो है अन्य डिजाइन बन बन कनाडा, सुवायर, लंदन और national museum of arts Osaka. दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर और कमेंट्स करना ना भूलें और जाते जाते लाइक ज़रूर करें। Thanks for watching.